Hello Everyone, आप सभी के लिए बहुत ही आसान सी रेसिपी आज मैं लेकर के आई हूँ जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। सॉफ्ट स्पंजी जालीदार केक बनाना बताऊंगी, वो भी बिना ओवन के ही बनाकर इस केक को तैयार करेंगे बिल्कुल हेल्दी तरीके से। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको भी मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगेगी, मेरा ये केक बनाने का मेथड पसंद आएगा तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। Welcome back to anshu ka pakwan। इसके लिए हमें यहाँ पे एक बाउल लेना है और यहाँ पे एक कप हमें सूजी लेना है, यानी कि सेमोलिना। सूजी हमें कोई सी भी लेनी है, चाहे तो आप बारीक वाली ले या फिर मोटी वाली, कोई सी भी सूजी चलेगी। हमें अलग से सूजी को ग्राइंड करने की भी ज़रूरत नहीं है। फिर मैं यहाँ पे हाफ कप चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आपको बनाना बता रही हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए ज़रूर लास्ट तक वॉच कीजिएगा। एक कप मैं यहाँ पे दूध ली हूँ। दूध को हमें गर्म कर लेना है, अच्छी तरह से दूध को गर्म कर लीजिएगा। फिर हमें यहाँ पे सूजी में डालना है, पर पूरा दूध नहीं डालेंगे, थोड़ा सा दूध डालेंगे और अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। इतना दूध डालिएगा जितने में सूजी आपके अच्छी तरह से भींग जाए। देखिए, अलग से आपको चीनी का पाउडर भी नहीं बनाना है, पर आप यहाँ पे चीनी की जगह पे चाहें तो गुड़ का पाउडर भी ले सकते हैं, मतलब जैगरी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद कवर कर देना है और इसे 25 से 30 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देना है। चलिए इसे रेस्ट करने देते हैं। 25 से 30 मिनट बाद में आपको दिखा रही हूँ। देखिए अब चीनी तो जैसे इसमें से गायब सा ही हो गया है, मतलब कि चीनी जो है ना अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो चुका है और सूजी भी फूल चुके हैं। बस अब इसी से बनाएंगे एक परफेक्ट सा सॉफ्ट केक जो हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद भी आता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने छोटे-छोटे और प्यारे-प्यारे बच्चों के लिए। बहुत ज़्यादा आसान है ये केक बनाना दोस्तों। चलिए अब मैं यहाँ पे इसे ग्राइंड करूँगी, तो इसमें हमें डाल लेना है Milk powder। तो 1/4 कप मैं यहाँ पे Milk powder का इस्तेमाल कर रही हूँ। Milk powder ना हो तो आप यहाँ पे गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। उसके बाद हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे इलायची का पाउडर डाल ली हूँ। अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ घी। तो घी को मैंने यहाँ पे मेल्ट करके लिया है। आप घी की जगह पे अनसाल्टेड बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर बटर को भी आप मेल्ट करके लीजिएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे घी डाल दी हूँ और घी डालने के बाद हमें इसे मिक्स करना है। तो 1/4 कप मैं यहाँ पे घी का इस्तेमाल की हूँ। तो चलिए अब मैं इसे ग्राइंड कर ले रही हूँ। देखिए रुक रुक कर हमें इसे अच्छे से ग्राइंड करना है, स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। तो बीच बीच में आपको कवर हटाना है और जैसे ही आपको ये थोड़ा सा गाढ़ा लगे तो इसमें थोड़ा थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे और अच्छी तरह से स्मूथ सा हमें इसका पेस्ट बना करके ले लेना है। देखिए परफेक्ट तरीके से आप भी इस केक को गैस पे ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो छोटी-छोटी बात मैं आपको इस वीडियो में बताती जाऊंगी, टिप्स और ट्रिक्स देती जाऊंगी दोस्तों, तो आप भी इस तरह से परफेक्ट केक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब हमें इसे एक बाउल में निकाल लेना है। सारे बैटर को देखिए, बैटर बिल्कुल स्मूथ कीजिएगा, अच्छी तरह से ग्राइंडिंग जार को चलाइएगा। देख रहे हैं ना, तो सूजी बिल्कुल अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुके हैं। अब हमें उसी ग्राइंडिंग जार में बचे हुए दूध को डाल लेना है और फिर इसी बैटर में डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था, इसीलिए मैं यहाँ पे बचे हुए दूध का इस्तेमाल कर ली हूँ। अच्छी तरह से हमें इसे मिक्स करना है। मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से दोस्तों, वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब उसे साइड में रखते हैं, तब तक हमें यहाँ पे कढ़ाई को रख देना है प्री हीट होने के लिए। तो ये मेरे पास पुरानी कढ़ाई थी जिसमें मैं बेकिंग वगैरह करती हूँ, तो उसी का मैं इस्तेमाल की हूँ। आपके पास पहले का जो नमक होगा पुराना वाला, अगर बेकिंग वगैरह में यूज़ करते होंगे तो उसका इस्तेमाल कीजिएगा, पर मेरा बेकिंग का नमक जो था ना वो ख़राब हो चुका था पुराना वाला, तो मैं उसे हटा दी हूँ। तो मैं यहाँ पे फ्रेश नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हमें इस कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पे प्री हीट होने देना है, तब तक 10 से 15 मिनट के लिए अच्छी तरह से प्री हीट ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट तैयारी करते हैं। एक केक टिन ले लेंगे, इसमें हमें एक बटर पेपर लगा देना है। कुछ इस तरह से मैं राउंड शेप का बटर पेपर कट कर ली हूँ। अगर बटर पेपर ना हो तो आप यहाँ पे केक टिन में ऑयल लगाकर और फिर थोड़ा सा आटा डस्ट करके फिर उसे आटा को आप निकाल करके भी बना सकते हैं। इसमें केक का बैटर डाल सकते हैं तो भी आपकी केक परफेक्ट ही बनेगी। पर मेरे पास ये बटर पेपर थे तो इसके ऊपर से मैं यहाँ पे घी लगा दी हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे इस बैटर में बस दो चम्मच डालना है बिल्कुल ताज़ा दही। दही मैं यहाँ पे थोड़ा सा खटास के लिए डाल ली हूँ, पर यहाँ पे दही हमें फ्रेश इस्तेमाल करना है, खट्टी दही नहीं लेनी है। अगर दही ना हो तो एक दो बूंद हमें यहाँ पे लेमन जूस का इस्तेमाल कर लेना है। दही को आप स्किप भी कर सकते हैं, एक दो बूंद आप यहाँ पे लेमन जूस ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अच्छी तरह से मैं बैटर को फेंट ली हूँ। अब हमें यहाँ पे हाफ टी स्पून Baking powder और one fourth teaspoon baking soda का इस्तेमाल करना है। जब Baking powder और बेकिंग सोडा डाल लीजिएगा तो बिल्कुल हल्के हाथों से और आराम से आपको इस बैटर को मिक्स करना है कट एंड फोल्ड राउंड में। बहुत ज़्यादा तेज़ी से आप इसे मिक्स मत कीजिएगा, नहीं तो आपका भी केक जो है ना वो टूट जाएगा। बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी बता रही हूँ दोस्तों, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। परफेक्ट केक बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को पूरा देखते हुए आप भी अपने केक बनाइएगा बच्चों के लिए। बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद भी आएंगी और healthy cake बनेंगे बिना मैदा का। तो मैं यहाँ पे सिर्फ सूजी का ही इस्तेमाल की हूँ। अब हमें यहाँ पे थोड़ी सी टूटी फूटी डाल देने हैं। आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह को भी कट करके डाल सकते हैं अपने टेस्ट के लिए, जो आपको मन हो वो डालें। टूटी फूटी ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे लाइट हैंड से मिक्स कर दी हूँ।
अब हमें इस बैटर को डाल देना है इस केक टिन में। देखिए सारे बैटर को मैं यहाँ पे केक टिन में डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा ऊपर से स्पेस छोड़ देंगे ताकि केक जो फूलेंगे तो वो नीचे ना गिरे, अच्छी तरह से इसमें फूल जाए। तो थोड़ा सा ऊपर से आपको स्पेस तो छोड़ना ही पड़ेगा। पूरी तरह से केक टिन केक टिन को दोस्तों ओवरफुल मत कीजिएगा। टूटी फूटी मैं ऊपर से थोड़ा सा और डाल दी हूँ। अब चलिए अब देख लेते हैं यहाँ पे कढ़ाई को। कढ़ाई हमारे अच्छी तरह से मतलब प्रीहीट हो चुका है। एक इस तरह का स्टैंड या फिर कटोरी वगैरह डाल लीजिएगा और बहुत ही आराम से डालिएगा, हाथ ना जले आपका। आप प्रेशर कुकर में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हमें इसे कवर करना है। कवर करके हमें इसे लो फ्लेम पे बेक होने देना है। बिल्कुल गैस के फ्लेम को लो रखना है। देखिए आप एक बार यहाँ पे देख लीजिए अब कितनी देर बेक करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये बेक होने बेक होने में आपको कम से कम 50 से 55 मिनट तो लग ही जाएंगे। सभी बोलते हैं कि 45 मिनट में केक बन जाते हैं, वो भी पैन में, पर ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। 50 से 55 मिनट तो कम से कम लग ही जाते हैं। तो चलिए 50 से 55 मिनट बाद में आपको दिखा रही हूँ। केक भी साइज़ में फूल करके ऊपर आ चुका है, बड़ा हो चुका है। अब कोई भी टूथपिक वगैरह को इंसर्ट करके देखिएगा, अगर वो क्लीन आए ना तो बस समझिए कि परफेक्ट केक आपका हो चुका है। अगर क्लीन ना आए तो आप यहाँ पे 10-15 मिनट और इसे बेक कर लीजिएगा। गैस को ऑफ कर लेंगे और यहाँ पे एक छोटी सी टिप्स देखिए। इस तरह से कोई भी किचन टॉवेल ले लीजिएगा या कोई भी छोटा सा टॉवेल लेकर इस केक को हमें कर देना है कवर। तो चलिए मैं इसे कवर इसलिए कर दे रही हूँ, थोड़ा सा केक का जो कलर है ना वो अच्छी तरह से निकल कर सामने आएगा और ये ड्राई भी नहीं होंगे, तो इतने में ये ठंडा भी हो जाएगा। तो मैं इसे कवर करके और फिर से यहाँ पे इस पैन के ढक्कन को लगा दी हूँ। 10 से 15 मिनट के लिए आपको ये प्रोसेस करना होगा। उसके बाद कवर हटाकर आप देख लीजिएगा। देखिए इतने में केक भी आपका ठंडा हो जाएगा और इसका कलर भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाता है। देखिए तो जो आप कढ़ाई या कुकर में केक बनाएंगे ना, उसका ऊपर का जो ये लेयर है ना बिल्कुल ऐसा ही आएगा और कलर भी इतना ही होता है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं होता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अगर आप माइक्रोवेव में अगर बेक करना चाहते हैं तो 180 डिग्री पे माइक्रोवेव को प्रीहीट करके और फिर 35 मिनट के लिए आप इसे माइक्रोवेव में बेक कर लें। और जैसे ही केक आपका ठंडा हो जाए तो साइड से इसके एजेस को अलग कर लें और ये आसानी से आपके केक निकल भी जाएंगे। तो आप लोग भी इस हेल्दी सा केक को ज़रूर बनाइएगा दोस्तों। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये केक बनता है और उतना ही ये सॉफ्ट भी रहता है। तो चलिए मैं आपको एक बार इसकी सॉफ्टनेस दिखाती हूँ। देखिए देख रहे हैं कितना सॉफ्ट बना है ना, है ना बनाना कितना आसान, कोई मुश्किल काम नहीं है केक बनाने के लिए, आपको सोचना भी नहीं पड़ेगा। मेरी बेटी को रुका नहीं गया तो इसने क्या किया कि दो तरह की नाइफ ली और दोनों साइड से इस तरह से दो तरह की नाइफ से इसे कट कर ली। उसे तो बस लग रहा था कि कब केक खा लूँ। तो आप लोग भी अपने प्यारे प्यारे बच्चों के लिए ये सॉफ्ट सा स्पंजी केक ज़रूर बनाइएगा मेरे इस तरीके से। दोस्तों आई होप आप लोगों को रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस रेसिपी को फ्रेंड ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं, बाय बाय।